हे गाइस, आज के इस वीडियो में हम बनाने वाले ये counter, जिसके लिए हम यूज़ करने वाले H T M L, C S S and JavaScript का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमने तीन बटन्स क्रिएट किए। जब भी हमारी counter की वैल्यू लेस देन ज़ीरो हो जाएगी तब वो कलर चेंज होके रेड होता है। हम रीसेट बटन पे क्लिक करने के बाद वैल्यू ज़ीरो पे रीसेट हो जाएगी। जब भी वैल्यू इंक्रीज़ करते हैं और वैल्यू ज़ीरो से बड़ी होती है तब हमारा जो कलर होगा counter का वो हो जाएगा ग्रीन। इस प्रोजेक्ट के लिए हम वी एस कोड का यूज़ करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे तीन फाइल्स क्रिएट कर देंगे। तो पहले होगी index dot H T M L, style dot C S S, C S S के लिए और app dot J S JavaScript के लिए। तो सबसे पहले हम आते हैं index dot H T M L में। तो मुझे यहाँ पे एच टी एम एल का बॉयलर प्लेट कोड इंसर्ट करना है। तो इसके लिए मैं यूज़ करूँगा शिफ्ट प्लस वन की का और यहाँ पे हमें बॉयलर प्लेट कोड इंसर्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे टाइटल हम इसको देंगे counter by the code school. तो इसके बाद हम आते हैं हमारे बॉडी टैग में और इस फाइल को साइड बाय साइड ओपन करता हूँ। यहाँ पे बॉडी टैग में हम यहाँ पे एक क्लास क्रिएट करेंगे, डॉट कंटेनर क्लास का हम यूज़ करने वाले हैं, डॉट कंटेनर। और इसके अंदर सबसे पहले मैं एक हेडिंग दूंगा एच वन, टेक्स्ट होगा counter. इसके बाद गाइस हमें क्या दिखाना है, हमें चाहिए एक वैल्यू या काउंट जो ज़ीरो वन टू। इसके लिए हम यूज़ करने वाले स्पैन टैग का। तो स्पैन, इसकी आईडी देंगे हम वैल्यू और इसकी इनिशियल वैल्यू हम सेट कर देंगे ज़ीरो। तो आप यहाँ पे ज़ीरो देख सकते हैं। तो इसके बाद गाइस हमें क्या चाहिए, हमें यहाँ पे बटन चाहिए इंक्रीज, डिक्रीज और रीसेट करने के लिए। तो मैं क्या करता हूँ, एक बटन टैग का यूज़ करता हूँ। तो बटन हम इसको क्या करेंगे, एक क्लास देंगे, क्लास होगा बटन। हम इसको अल्ट शिफ्ट डाउन की का प्रेस करके क्या करेंगे, कॉपी कर देंगे तीन बार। और यहाँ पे हमें टेक्स्ट देते तो पहला बटन होगा डिक्रीज, दूसरा बटन होगा रीसेट करने के लिए रीसेट, और थर्ड बटन होगा counter को इंक्रीज करने के लिए, तो इंक्रीज। और यहाँ पे गाइस हम क्या करते हैं, अभी इन बटन्स को एक आईडी दे देते हैं। तो आईडी पहले बटन का होगा डिक्रीज, सेकंड बटन को हम देंगे रीसेट, और जो लास्ट वाला बटन होगा वो हम उसको आईडी देंगे इंक्रीज। तो गाइस आप यहाँ पे पूरा का पूरा एच टी एम एल का कोड नहीं दिख रहा है, तो आपको क्या करना है, अल्ट जेड का यूज़ करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जीरो और ये बटन सेम लाइन में आ रहा है। तो मुझे क्या करना है, वो उनको अलग-अलग लाइन में करना है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे एक डिव टैग का यूज़ करता हूँ और ये जो बटन्स है उन बटन्स को इन डिव टैग्स में अपेंड कर देता हूँ। ठीक है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जीरो क्या कहाँ पे आ चुका है, ऊपर आ चुका है। तो यहाँ पर हमने हमारी एच टी एम एल की कोडिंग कंप्लीट कर दी है। तो इसके लिए बाद हम करेंगे सी एस एस से स्टाइलिंग। तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, सी एस एस फाइल को लिंक करना पड़ेगा। तो C S S file link करने के लिए हम यूज़ करेंगे लिंक कोलन सी एस एस, एक एमेट का शॉर्टकट है। तो यहाँ पे C S S file link हो चुकी है। तो इसके बाद हम आएंगे style dot C S S में। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, कुछ डिफ़ॉल्ट स्टाइलिंग देते हैं। तो इसके लिए हम यूज़ करने वाले स्टार या एस्टेरिक का, जो कि है यूनिवर्सल सिलेक्टर। तो यहाँ पे मैं मार्जिन सेट कर दूंगा 0, पैडिंग हम सेट कर देंगे 0, बॉक्स साइजिंग हम सेट कर देंगे बॉर्डर बॉक्स, और जो फॉन्ट फैमिली होगी इस प्रोजेक्ट के लिए वो हम यूज़ करने वाले हैं सैंस सेरिफ। तो गाइज इसके बाद हम हमारी बॉडी को एक बैकग्राउंड कलर देते हैं। तो इसके लिए हम यूज़ करने वाले बॉडी सिलेक्टर का, तो बॉडी, और यहाँ पे सबसे पहले हम सिलेक्ट करेंगे बैकग्राउंड प्रॉपर्टी का, और यहाँ पे हम यूज़ करने वाले hex colour C two C two C two का। और इसके बाद मैं बॉडी को एक मिनिमम हाइट दे देता हूँ। तो मिनिमम हाइट होगी हंड्रेड वी एच। और हम क्या करते हैं, जो टेक्स्ट का कलर होगा ना वो सेट कर देते हैं। तो कलर होगा, यहाँ पे हम हेक्स वैल्यू यूज़ करने वाले हैं one zero two A four two, ये हमारा टेक्स्ट का कलर होगा। और इसके बाद गाइज हम क्या करते हैं, एक लाइन हाइट दे देते हैं। तो लाइन हाइट होगी 1.5, और मुझे सारा का सारा कंटेंट सेंटर में चाहिए, तो इसके लिए हम यूज़ करने वाले हैं ग्रिड का। आप फ्लेक्स बॉक्स का भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे सेट कर दूंगा प्लेस आइटम्स, हम इसकी जो वैल्यू होगी वो सेंटर में सेट कर देंगे, सेंटर। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे सारा का सारा कंटेंट सेंटर में आ चुका है। तो इसके बाद हम क्या करते हैं गाइस, जो हमारा काउंटर है तो इसके लिए हमें अलग बैकग्राउंड कलर वगैरह चाहिए, तो इसके लिए हम स्टाइल करते हैं कंटेनर क्लास को। तो हम यहाँ पे क्लास सिलेक्टर का यूज़ करने वाले कंटेनर, और इसके अंदर सबसे पहले हम सेट कर देंगे इस कंटेनर का बैकग्राउंड। तो बैकग्राउंड के लिए अगेन हम यूज़ करेंगे हेक्स वैल्यू का। हेक्स वैल्यू होगी F one F five F eight. यहाँ पे कुछ रिफ्लेक्ट नहीं हो रहा है, तो यहाँ पे आपको आना है कि यहाँ पे हमने एक टाइपो एरर कर दिया है, तो यहाँ पे हम चेंज करना है कंटेनर के लिए, तो कंटेनर, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कंटेनर का बैकग्राउंड चेंज हो चुका है। आपको चेंज करना है index dot H T M L में। तो फिर से आते हैं style dot C S S में, तो इसका बैकग्राउंड हमने चेंज कर दिया है। तो हम इसको एक पैडिंग देते हैं। अभी पैडिंग हो गई हमारी 20 पिक्सल की, और इसको हम क्या करते हैं, एक टेक्स्ट अलाइन कर देते हैं। जो सारा का सारा टेक्स्ट कहाँ पे चाहिए हमें, सेंटर में चाहिए, तो टेक्स्ट अलाइन होगा सेंटर। और बॉर्डर रेडियस हम सेट कर देंगे, बॉर्डर रेडियस हमारी होगी 10 पिक्सल की, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसका बॉर्डर रेडियस चेंज हो चुका है। और हम क्या करते हैं, इस जो कंटेनर है ना, कंटेनर का एक बॉक्स शैडो दे देते हैं। तो बॉक्स शैडो हम सेट कर देंगे 0 pixel on X, 0 pixel on Y and 10 pixel का ब्लर होगा। तो इसके बाद हमने तो स्टाइल कर दिया हमारे कंटेनर को। तो इसके बाद हम क्या आते हैं, हमारा जो एच वन है ना हेडिंग, तो हमें वो उसकी फॉन्ट साइज बढ़ानी है, तो हम उसके लिए यूज़ करेंगे एच वन सिलेक्टर का। और यहाँ पे सबसे पहले हम सेट कर देंगे फॉन्ट साइज, वो हम सेट कर देंगे 48 पिक्सल। आप देख सकते हैं इसकी फॉन्ट साइज क्या हो चुकी है, बढ़ चुकी है। और इसके बाद तो लेटर स्पेसिंग प्रॉपर्टी का यूज करके हम उसकी लेटर स्पेसिंग सेट कर देंगे 1.6 पिक्सल। और इसके बाद हम क्या करते हैं, लाइन की हाइट भी चेंज कर देते हैं। तो लाइन हाइट हम यहाँ पे सेट कर देंगे 1.25, जो कि हमने बाय डिफ़ॉल्ट सेट की थी 1.5। और मार्जिन क्या कर देंगे हम, मार्जिन बॉटम प्रॉपर्टी का यूज़ कर देंगे। मार्जिन बॉटम होगा 12 पिक्सल। तो गाइज इसके बाद हम हमारी जो वैल्यू है ना, वैल्यू कौन सी, जीरो, ठीक है, तो उसको क्या करेंगे हम स्टाइल करेंगे। तो सबसे पहले हम आते हैं हमारे स्पैन टैग में। तो आपको क्या करना है, इस पर डबल क्लिक करना है, कॉपी करना है और यहाँ पे जाके क्या करना है, पेस्ट करना है। तो हम कौन सा सिलेक्टर है, आईडी सिलेक्टर है, तो हम यहाँ पे जाके पेस्ट कर देंगे। तो इसकी जो फॉन्ट साइज होगी ना, तो फॉन्ट साइज मुझे चाहिए 96 पिक्सल फॉन्ट साइज। क्या करता हूँ इसकी सेट कर देता हूँ। इसके बाद क्या करता हूँ, इसका जो फॉन्ट वेट होगा ना, तो फॉन्ट वेट मैं सेट करने वाला हूँ इसका बोल्ड, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जीरो बोल्ड हो चुका है काफ़ी। और लास्ट में हमें क्या स्टाइल करना है, हमारे बटन्स। तो बटन्स को स्टाइल करने के लिए हम यूज़ करने वाले हैं क्लास सिलेक्टर का। तो यहाँ पे मैं डॉट दे देता हूँ और इंडेक्स डॉट एच में आता हूँ। क्लास कौन सा है, बटन, डबल क्लिक करना, कंट्रोल सी प्रेस करना है और डॉट के बाद उसको पेस्ट कर देना है। तो यहाँ पे बटन, तो सबसे पहले गाइस हम क्या करते हैं, यहाँ पे जो बटन दिख रहे हैं ना, उनका जो टेक्स्ट है ना वो लोअर केस में, हम उसको अपर केस में कन्वर्ट कर देंगे। तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म प्रॉपर्टी का, जिसकी वैल्यू हम सेट कर देंगे अपर केस। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सारा का सारा टेक्स्ट अपर केस में ट्रांसफॉर्म हो चुका है। और इसका जो बैकग्राउंड होगा ना बटन का, तो हम सेट करने वाले ट्रांसपेरेंट, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। और इसके बाद हम क्या करते हैं, जो कलर होगा, कलर किसका, टेक्स्ट का, तो वो सेट कर देंगे हम हेक्स वैल्यू 171730। ये क्या होगा, टेक्स्ट का कलर होगा। और इसके बाद हम क्या करते हैं, बटन को एक पैडिंग देते हैं। पैडिंग क्या होगी, six pixel top bottom, twelve pixel right left. और इसके बाद हम क्या करते हैं, लेटर स्पेसिंग दे देते हैं, ठीक है। लेटर स्पेसिंग हम दे देंगे, वो कितनी होगी, 1.6 पिक्सल का लेटर स्पेसिंग हम दे देंगे। और हम क्या करते हैं, इसके बाद फॉन्ट साइज इसकी बढ़ा देते हैं। तो फॉन्ट साइज हम सेट कर देंगे 14 पिक्सल, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं फॉन्ट साइज क्या हो चुकी है, इंक्रीज हो चुकी है। इसके बाद हम क्या करते हैं गाइस, इन बटन को एक बॉर्डर दे देते हैं, ठीक है। तो बॉर्डर का कलर हम चेंज कर देंगे। तो बॉर्डर हम देंगे 2 पिक्सल, जिसका टाइप होगा सॉलिड, और यहाँ पे हम हेक्स वैल्यू यूज़ करने वाले हैं one seven one seven three zero। ये क्या होगा, बॉर्डर का कलर होगा। और मैं क्या करता हूँ, इसकी जो बॉर्डर रेडियस है ना, बॉर्डर रेडियस मैं सेट कर दूंगा 4 पिक्सल। बॉर्डर रेडियस क्या होगी, 4 पिक्सल होगी। इसके बाद गाइज हम क्या करते हैं, जो मार्जिन होगा, मार्जिन, ठीक है, टॉप और बॉटम से और राइट लेफ्ट से, तो मार्जिन हम सेट कर देंगे 8 पिक्सल, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं बटन के बीच में राइट लेफ्ट टॉप बॉटम से मार्जिन आ चुका है। और गाइज हम क्या करते हैं, लास्ट में इसका जो डिस्प्ले है ना, हम सेट कर देंगे इनलाइन ब्लॉक, ठीक है। और इसके बाद हम क्या करेंगे गाइज, जो कर्सर होगा ना, जब भी हम बटन पे हमारा कर्सर लेके जाएंगे तो वो क्या होना चाहिए, पॉइंटर पे सेट कर देंगे, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं जब भी मैं कर्सर लेके जा रहा हूँ तो वो पॉइंटर में चेंज हो रहा है। तो गाइज इसके बाद हमें क्या चाहिए, जब भी मैं इस पे कर्सर लेके जाऊँ तो यहाँ पे इसका क्या होना चाहिए, कलर चेंज होना चाहिए, ठीक है। बटन उसके ऊपर हम ऊपर हम यूज करेंगे हॉवर इफेक्ट, ठीक है। तो कलर हम सेट कर देंगे वाइट।
और जो बैकग्राउंड कलर होगा, जब भी हम इसके ऊपर कर्सर लेके जाएंगे तब क्या होना चाहिए, वो one seven one seven three zero होना चाहिए, ठीक है। अब मैं लेके जाता हूँ उस पर कर्सर, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसका क्या हो रहा है, कलर चेंज हो रहा है जब भी हम उसके ऊपर कर्सर लेके, लेकिन क्या है वो स्मूथ नहीं, वो डायरेक्टली चेंज हो रहा है, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, एक ट्रांजिशन का यूज़ करेंगे। तो इसके लिए हम यूज़ करने वाले ट्रांजिशन प्रॉपर्टी का ट्रांजिशन ऑल, और यहाँ पे ड्यूरेशन होगा ज़ीरो पॉइंट थ्री सेकंड, और यहाँ पे हम क्या करेंगे, टाइप होगा लीनियर। के बाद हम आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ट्रांजिशन स्मूथ ट्रांजिशन हो चुका हो रहा है। तो गाइज यहाँ पे हमने सी एस एस की स्टाइलिंग कंप्लीट कर ली है। तो हम इसके बाद क्या चाहिए, हमें जब भी बटन पे क्लिक करेंगे तो क्या होना चाहिए, ये काउंटर की वैल्यू इंक्रीज डिक्रीज और रिसेट होनी चाहिए। तो इसके लिए हम जाते हैं सबसे पहले index dot H T M L में, नीचे आएंगे डी बॉडी टैग के पहले हम हमारे स्क्रिप्ट फाइल को ऐड कर देंगे। तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे स्क्रिप्ट टैग का स्क्रिप्ट, एस आर सी एट्रीब्यूट में हम उसका पाथ दे देंगे ऐप डॉट जे एस, और इसके बाद इस टैग को क्लोज कर देंगे। तो इसके बाद क्या हो चुका है, app dot J S file link हो चुकी है हमारे प्रोजेक्ट के साथ। तो हम आते हैं अब हमारे app dot J S file में। तो सबसे पहले हम मैं क्या करता हूँ, एक वेरिएबल बनाता हूँ लेट काउंट, ठीक है। तो काउंट्स क्या स्टोर करेगा, जो भी वैल्यू होगी वो स्टोर करेगा। तो इनिशियली क्या होगी, वैल्यू जीरो होगी, सही है। तो इसके बाद हम क्या करते हैं गाइज, मैं वैल्यू के लिए डिस्प्ले करना है हमें, ठीक है। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, उस एलिमेंट को भी क्या करना पड़ेगा, एक्सेस करना पड़ेगा। तो इसके लिए हम यूज़ करने वाले कॉन्स्ट का, ठीक है। तो कॉन्स्ट, तो हम इसके लिए यूज़ करेंगे वैल्यू, ये हमारा कांस्टेंट होगा। और यहाँ पे क्या करेंगे, डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सिलेक्टर, तो यहाँ पे हम कौन सा एलिमेंट को सिलेक्ट करने वाले, वैल्यू को, ठीक है। तो इस जो एलिमेंट है वो क्या है, स्पैन है, और जिसकी आईडी क्या है, वैल्यू, ठीक है। तो यहाँ पे हम आएंगे ऐप डॉट जे एस में और इसके अंदर हम लिखेंगे हैश, जो कि आईडी सिलेक्टर, हम यहाँ पे यूज़ करेंगे वैल्यू, ठीक है। उसके बाद हम क्या करते हैं, सारे के सारे बटन्स को एक्सेस करते हैं। तो हम यूज़ करेंगे कॉन्स्ट, क्योंकि यहाँ पे क्या है, वैल्यू चेंज नहीं होने वाले, ठीक है। तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे document dot query selector all, ठीक है। तो मुझे क्या चाहिए, सारे के सारे बटन चाहिए। तो यहाँ पे मैं यूज़ करूँगा डॉट बटन। तो ये स्टेटमेंट क्या करेगा, सारे के सारे एलिमेंट को सिलेक्ट करेगा जिनका क्लास क्या है, बटन है। इसके बाद हम क्या करते हैं गाइस, हमें क्या करना है, इस बटन पे एक लूप चलाना है, ठीक है। तो हम यहाँ पे यूज़ करेंगे बटन्स डॉट, हम इस पे फॉर ईच लूप चलाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करेंगे हम, बटन, ये क्या होगा हमारा, हम बटन पास कर देंगे उसको, ठीक है। तो हम यहाँ पे एरो फंक्शन का यूज़ करने वाले हैं। तो इसके अंदर क्या होना चाहिए, जब ये वैल्यू इंक्रीज डिक्रीज कब होनी चाहिए, जब भी हम इन बटन्स पे क्या करते हैं, क्लिक करते हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इवेंट लिसनर का यूज़ करेंगे। तो हम यूज़ करेंगे बटन। बटन क्या है कि हर कोई ईच बटन इन बटन, ठीक है। तो ये क्या है, हम एक बोल सकते हैं एक एरे या नोड लिस्ट रिटर्न करेगा, ठीक है। जो भी बटन होगा हमने क्लिक किया है तो उस बटन पे क्या होना चाहिए, ऐड इवेंट लिसनर, ठीक है, हम लगाएंगे।
ये क्या है हमारा इवेंट है, ठीक है। जब भी कोई क्लिक करेगा तो हम क्या करेंगे, ई को पास कर देंगे। तो यहाँ पे भी अगेन हम क्या करेंगे, एरो फंक्शन का ही यूज़ करने वाले। तो सबसे पहले क्या करते हैं हम, इस एलिमेंट है ना, जो भी बटन है उसका क्या करते हैं, आईडी को एक्सेस करते हैं। तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे एलिमेंट आईडी, ये हमारा वेरिएबल है, उसके अंदर ई क्या है, हमारा करंट एलिमेंट को रेफर करता है, E dot current target dot ID attribute चाहिए। उसके बाद हम सबसे पहले चेक करेंगे ये हमें क्या होना चाहिए, काउंट की वैल्यू को निगेटिव में जानी चाहिए या तो माइनस वन होनी चाहिए। कब होनी चाहिए, जब हमने डिक्रीज बटन पे क्लिक करेंगे। तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे एलिमेंट आईडी, हम चेक करेंगे क्या भाई आईडी डिक्रीज है, ठीक है, जो भी वैल्यू है। तो अगर क्या हमने डिक्रीज बटन पे प्रेस किया है तो आईडी इज डिक्रीज, अगर ऐसा है तो क्या होना चाहिए, काउंट की वैल्यू क्या होनी चाहिए, माइनस माइनस होनी चाहिए, ठीक है। तो अब हम चेक करेंगे अगर हमने रीसेट बटन पे क्लिक किया, ठीक है, तो यहाँ पे हम चेक करते हैं कि element ID is equal to equal to, हम क्या चेक करते कि भाई आईडी रीसेट है क्या, ठीक है, जो भी वैल्यू है जिस बटन पे हमने क्लिक किया है उसकी आईडी रीसेट है क्या। तब हम अगर वैसा है तो काउंट हम क्या सेट कर दें, काउंट इज इक्वल टू ज़ीरो. अगर ये दोनों भी बटन हमने प्रेस नहीं की तो इसका मतलब क्या है, सिंपली कि हमने इंक्रीज बटन प्रेस किया है, ठीक है। तो यहाँ पे हम सेट कर देंगे काउंट प्लस प्लस कर देंगे, ठीक है, एक से काउंट को क्या कर देंगे, बढ़ा देंगे। तो ये तो हो चुका है, लेकिन आप अभी भी वैल्यू क्या हो रही है देखते हैं, हम डिक्रीज करते हैं, ठीक है, वैल्यू दिख नहीं रही है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, हमें वो दिखाना पड़ेगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे करेंगे वैल्यू डॉट, हम यहाँ पे यूज़ करेंगे टेक्स्ट कंटेंट प्रॉपर्टी का, और हम सेट कर देंगे काउंट। तो यहाँ पे हम चेक करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमने डिक्रीज बटन पे प्रेस किया तो वैल्यू क्या हो रही है, चेंज हो रही है माइनस वन के, और यहाँ पे रीसेट करने से जीरो पे रीसेट हो रहा है, इंक्रीज करने से प्लस वन से इंक्रीज हो रहा है। इसके बाद हाँ गाइज हमें क्या करना है, अगर वैल्यू निगेटिव में है तो रेड कलर आना चाहिए, जीरो है तो ब्लैक आना चाहिए, पॉजिटिव में है तो ग्रीन कलर आना चाहिए। तो इसके लिए हम यहाँ पे चेक कर देंगे कि काउंट की वैल्यू क्या है। कि इफ़ हम सबसे पहले चेक करेंगे काउंट, क्या काउंट पॉजिटिव में है या मीन्स जीरो से बड़ा है, ठीक है। तब हम क्या करेंगे, अगर हमारी वैल्यू पॉजिटिव में है तो हमें क्या करना है, कलर क्या सेट करना है, ग्रीन सेट करना है। तो स्टाइल हम यहाँ पे सेट कर देंगे डॉट कलर, हम यहाँ पे क्या कलर सेट करने वाले, इज इक्वल टू सेट कर देंगे ग्रीन, ठीक है। तो यहाँ पे हम सेट कर देते हैं ग्रीन। हम यहाँ पे अभी चेक करते हैं कि भाई पॉजिटिव इंक्रीज होने पे, ठीक है, ग्रीन में हो रहा है। तो इसके बाद हम चेक करेंगे क्या हमारी काउंट की जो वैल्यू है, तो काउंट वो लेस देन जीरो है क्या, ठीक है, लेस देन जीरो है तो इसका मतलब क्या है, वो निगेटिव में है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे value dot style dot colour इसको ही कॉपी करेंगे और यहाँ पे जाके पेस्ट करते हैं, और जो कलर होगा उसकी वैल्यू हम क्या करेंगे, चेंज करके क्या सेट कर देंगे, रेड। तो चेक करते हैं, डिक्रीज करते हैं, ठीक है, माइनस में जा रहा है, निगेटिव में कलर रेड से चेंज हो रहा है। और अगर वैल्यू जीरो है तो हमें सिर्फ चेक करना है if count Is equal to equal to zero तो हम क्या करने वाले हैं, उसको सेट करने वाले हैं। तो value dot style dot colour हम सेट कर देंगे। हेक्स वैल्यू हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं, तो हेक्स वैल्यू होगी ट्रिपल टू। तो ठीक है, चेक करते हैं यहाँ पे, अगर जीरो है तो डिक्रीज़ करते रीसेट कर देंगे। ठीक है, तो वैल्यू चेंज हो रही है, कलर भी क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। तो गाइज़ यहाँ पे हमने हमारा counter project कंप्लीट कर लिया है। गाइज़ अगर आपको ये video अच्छी लगी then like, share, comment and don't forget to subscribe our channel. See you in the next video. Till then this is Ganesh signing off, bye.